बहुजन समाज पार्टी के 25 उम्मीदवार हुए घोषित। 25 में से सात मुस्लिम उम्मीदवार हैं। बसपा के मुस्लिम कार्ड से सपा कांग्रेस गठबंधन की बढ़ गई बीपी। नमस्कार, मैं संजय अंबेडकर, आप देख रहे हैं bhimraajdastak चैनल। दरअसल लोकसभा चुनाव को लेकर राजनीतिक पार्टियों में उठापटक जारी है। इसी बीच बहुजन समाज पार्टी ने बीते रविवार को 25 उम्मीदवारों की अपनी सूची जारी कर दी है, जिसमें सात सीटों पर बसपा ने मुस्लिमों को तरजीह देकर सपा कांग्रेस गठबंधन के लिए मुश्किलें खड़ी कर दी है। पार्टी ने आगरा में पूजा अमरोही और इटावा से सारिका सिंह बघेल को टिकट दिया है। वहीं सात सुरक्षित सीटों पर भी अपने उम्मीदवार घोषित किए हैं। आपको बता दें कि इनमें से अधिकतर उम्मीदवारों के नाम की घोषणा जोनल कोऑर्डिनेटर पहले ही कर चुके हैं। बहुजन समाज पार्टी द्वारा पहली सूची जारी करने से कुछ घंटे पहले कांग्रेस ने भी अपनी पहली सूची जारी की थी। दोनों दलों के इस फैसले से उनके बीच गठबंधन होने के कयास खत्म हो चुके हैं। बसपा सुप्रीमो Mayawati के इस फैसले से साफ हो गया है कि बसपा से सपा कांग्रेस गठबंधन को कड़ी चुनौती मिल सकती है। सात सीटों पर मुस्लिम वोटों का बंटवारा त्रिकोणीय मुकाबला होने का स्पष्ट दिखाई दे रहा है। आपको बता दें कि बसपा रविवार को पहले 16 और उसके बाद 9 उम्मीदवारों की सूची जारी की है। आइए जानते हैं किसको कहां से मिला है टिकट। सहारनपुर सीट से Majid Ali को सहारनपुर में बसपा और कांग्रेस में टक्कर मुकाबले की है, क्योंकि कांग्रेस ने सहारनपुर से Imraan Masood को मैदान में उतारा है, तो वहीं बसपा ने भी मुस्लिम उम्मीदवार Majid Ali को उतारा है। Imraan Masood और Majid Ali होंगे आमने सामने और Majid Ali Imraan Masood को देंगे कड़ी टक्कर। आगे आपको बता दें कि कैराना लोकसभा सीट से श्रीपाल सिंह को बनाया है बसपा ने उम्मीदवार। मुजफ्फरनगर सीट से दारा सिंह प्रजापति को, बिजनौर से लोकसभा सीट से विजेंद्र सिंह को, नगीना सीट से सुरेंद्रपाल सिंह को, मुरादाबाद से मोहम्मद इरफान सैफी को, रामपुर से जिसन खान को, संभल से शौकत अली को, अमरोहा से मुजाहिदीन हुसैन को, मेरठ से देवव्रत त्यागी को, बागपत से प्रवीण बंसल को, गौतम बुद्ध नगर से राजेंद्र सिंह सोलंकी को, बुलंदशहर से गिरीश चंद्र जाटव को। आगे आपको बता दें कि अम्बाला से आबिद अली को, पीलीभीत से अनीस अहमद खां को, शाहजहांपुर से डॉक्टर देदाराम वर्मा को, हाथरस से प्रेम बाबू धनगर को, मथुरा से कमलाकांत उपमन्यु को, आगरा से पूजा अमरोही को, फतेहपुर सीकरी से रामनिवास शर्मा को, फिरोजाबाद से सत्येंद्र जैन को, इटावा से सारिका सिंह बघेल को बनाया गया है, कानपुर से कुलदीप भदौरिया को, अकबरपुर से राजेंद्र कुमार द्विवेदी को, जालौन से सुरेंद्र चंद्र गौतम को। अब देखना दिलचस्प ये होगा कि बीजेपी और इंडिया गठबंधन के उम्मीदवारों में से कौन कहां से जीतता है। इस पूरे विश्लेषण पर आपकी क्या कीमती प्रतिक्रिया है कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो जस्ट अच्छा लगा हो तो दबा के शेयर करिएगा। चैनल पर देख रहे हैं तो चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर लें। फेसबुक पर देख रहे हैं तो फेसबुक पर भी हमें फॉलो कर लें।